आप देख रहे हैं eye india, मैं हूं जयंत श्रीवास्तव।
मैं हूं ज्ञान प्रकाश सिंह प्रतीक।
एक बार फिर रंदा कार्यक्रम में हम फिर हाजिर हुए हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार श्री ज्ञान प्रकाश सिंह प्रतीक जी। हम इस बार उनसे जानेंगे कि वो रंदा में इस बार किन समसामयिक घटनाओं पर आधारित वो रंदा कार्यक्रम में चोट करेंगे।
रंदा में समसामयिक घटनाओं का ही उल्लेख होता है, जिसको हम व्यंग्यात्मक रूप से प्रस्तुत करते हैं।
तो पहली जो खबर है उस पर वो अपनी टिप्पणी देंगे। अपना दल सांसद पकौड़ी लाल ने सवर्णों को कहे अपशब्द, मामला बढ़ने पर माफी मांगी। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
थूक थूक कर चाटना साहित्य में बीभत्स रस माना जाता है, पर पकौड़ी लाल जैसे राजनीतिज्ञों ने उसे श्रृंगार रस बना दिया है। रंदा आप जैसे जुगाली करने वाले बदफरूस नेताओं की गाली सुन सकता है पर दे नहीं सकता। सवर्णों में तो शादी ब्याह में कन्या पक्ष की महिलाओं से ढोल मंजीरा की धुन पर गाली सुनने व उन्हें नेक देने का रिवाज रहा है। आपने गाली देकर माफी मांग ली, अच्छा ही किया, नहीं तो सवर्ण देर सवेर नेक चुकता कर ही देते, चाहे वोट के रूप में या किसी और के रूप में। लठ छाप व्यवहार करने के बजाय पकौड़ी लाल कहीं पकौड़ी के बजाय आप लाल पकौड़ा होते तो शिक्षित बेरोजगार गृह मंत्री के पकौड़ा बेचने वाले बयान को याद कर तुम्हें सरे बाजार बेचकर अपनी बेरोजगारी कम कर लेते।
अगली खबर है उस पर टिप्पणी है रंदा की क्या रहेगी। इसमें खबर यह है कि प्रियंका गांधी ने कहा यूपी में चालीस फीसदी टिकट महिलाओं को देगी सर कांग्रेस।
तो क्या रंदा का लेखक कांग्रेस के टिकट के लिए लिंग परिवर्तन कराकर महिलाओं के साथ आवेदन लेकर शामिल हो जाए? बिल्ली के भाग से अगर सिकहा टूट गया और कहीं जीत मिल गई तो पाँच साल तक विधानसभा में बल्ले बल्ले, बाद में जीवन भर पेंशन का जुगाड़। अगर नहीं जीत मिली तो टिकट के साथ मिलने वाली रकम में दस बीस लाख बचा लेंगे, वह जरूरत काम आएंगे।
होली में गौरक्षा प्रकोष्ठ के कार्यकर्ताओं ने एस डी एम के माध्यम से राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजकर गौ माता को राष्ट्र माता घोषित किए जाने की मांग की। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
गौ माता के साथ साथ भैंस को भी राष्ट्रीय मौसी व उसके पति भैंसा देव को राष्ट्रीय मौसा देने की मांग करते तो रंदा भी काफी खुशी महसूस करता। गौ माता को राष्ट्र माता का दर्जा और भैंस को गली कूचे की मौसी के बराबर भी दर्जा नहीं, ये न्याय नहीं बल्कि राष्ट्रीय दुर्घटना के समान है। रंदा का मानना है कि गौ माता में तैंतीस करोड़ देवताओं का वास माना जाता है, वहीं भैंस का पुत्र यमराज का वाहन है। अगर वो यमराज को मृत्यु लोक तक न लेकर आए तो भला यमराज रंदा सरीखे प्राणियों के प्राण कैसे हरण करेंगे? जब किसी की मृत्यु नहीं होगी तो इस धरती पर क्या हालात होंगे, कल्पना मात्र से डर लगता है। भैंस गाय से अधिक दूध और गोबर देती है। भैंस बूढ़ी होने पर कसाई के हाथ बेच दी जाती है। बेचारे कवि राम सागर शुक्ल सागर भैंस को मौसी का दर्जा दिए जाने की मांग इस कविता के माध्यम से करते हुए ब्रह्मलीन हो गए। गैया को मैया मैया कहकर टेर रहे, भैंस का मौसम नहीं पक्षपात साफ है, और गैया से ज्यादा भैंस दूध और गोबर दे, सबका दिखाए बहुतों साफ साफ है।
सी एम योगी ने कहा, उन्नीस सौ नब्बे में भाजपा की सरकार होती तो कोई राम भक्तों पर गोली चलाने का दुस्साहस न करता। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
योगी जी, यही तो आपकी सरकार को लेकर विरोधी पार्टियों के लोग कह रहे हैं। अगर दो हज़ार बीस व इक्कीस में कहीं हमारी सरकार होती तो कोरोना काल में जिस प्रकार हजारों लोग ऑक्सीजन की कमी व उपचार प्रबंधन में कोताही के चलते तड़प तड़प कर लोकवासी हो गए, वो नहीं होते। और वो दो हज़ार बाईस में होने वाले विधानसभा चुनाव में ई वी एम का बटन दबाने की बात अभी से सोचते। इसलिए रंदा की एक सलाह मानो, बीती ताही विसार दे, आगे की सुध ले, क्योंकि आपके सामने विधानसभा चुनाव मुंह बाए खड़ा है और अखिलेश प्रियंका मायावती का दल आपके दल के पीछे पड़ा है।
अगली खबर है, मजदूरों ने विकास भवन में डे, डेरा डाला, मांगा महंगाई भत्ता। इस पर रंदा की क्या व्यंग्यात्मक टिप्पणी है?
मनरेगा के श्रमिक भाइयों, शुक्र मनाओ संगठित मजदूर संगठन व उसकी नेतृत्वकर्ता ऋचा सिंह का, जो धरना प्रदर्शन करवाकर मजदूरी समय समय पर दिलवाया करती हैं, नहीं तो प्रशासन में बैठे जिम्मेदार अधिकारी मजदूरी के पैसों के लिए तरसा देते और आप बेरोजगार भत्ता की बात जुबां पर लाने से ही डरते। जब शिक्षित बेरोजगारों को अखिलेश सरकार की तरह ये सरकार बेरोजगारी भत्ता नहीं दे पा रही है तो आपको कहाँ से देंगे? रंदा श्रमिकों के सम्मान में स्वर्गीय कवि वीरेंद्र श्रीवास्तव के इन काव्य पंक्तियों से करता है।
ईश की आराधना करता पसीने से, देश का निर्माण करता है पसीने से, गगन जिसकी ओढ़नी धरती बिछौना है, श्रमिक तो इतिहास लिखता है पसीने से।
अगली खबर है, सी एम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि दीपावली पर जलाएंगे इक्यावन लाख दिए।
आदरणीय योगी जी, आप द्वारा जब इक्यावन लाख दिए जलवाए जाएंगे तो रंदा भी उसके प्रकाश का आनंद फ्राई कर लेगा, क्योंकि कड़ुआ तेल दिया बत्ती महंगी होने पर करेगा ही क्या। त्योहार तो मनाना ही है, मान न मान मैं तेरा मेहमान की तरह। योगी जी, रंदा की सलाह है दिए चाहे इक्यावन लाख जलवाना या इकसठ लाख, पर प्रसिद्ध कवि व गीतकार गोपाल दास नीरज की एक काव्य पंक्ति याद रखना, दिए जलवाने से पूर्व जलाओ दिए पर रहे ध्यान इतना, अंधेरा धरा पर कहीं रह न जाए। और अगर दीपावली घर घर दियों से रोशन न हुई तो विपक्षी लोग इस शेर से नमक छिड़कने का काम करेंगे। कहा तो तय था चिरागा हर एक के लिए, लेकिन अब मयस्सर नहीं है किसी भी शहर के लिए।
खबर है, सीतापुर जिले के प्रसिद्ध विद्यालयों का आधा शैक्षिक सत्र बीता पर बच्चों को नहीं मिल सकी पुस्तकें। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
पुस्तकें नहीं मिली कोई बात नहीं, स्कूलों में गुरुजनों का आशीर्वाद एवं सरकारी प्रसाद एम डी एम तो मिल ही रहा है। कबीर दास ने तो पुस्तकों को छह सौ वर्ष पूर्व ही बेमतलब की चीज बताया था। उन्होंने कहा भी था, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए।
फर्जी अंकपत्र के मामले में भाजपा विधायक इंद्र प्रताप तिवारी खब्बू को मिली उनतीस साल बाद पाँच साल की सजा। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
सजा खब्बू तिवारी को मिली और हाजमा बिगड़ गया बेचारे अब्दुल्ला आजम का। कहीं फर्जी जनतिथि के मामले में खब्बू की तरह हमें भी सजा सुख न नसीब हो जाए। खब्बू को न्याय पाने में उनतीस साल लग गए, तो रंदा इतनी लंबी न्यायिक प्रक्रिया पर टिप्पणी न करके किसी कवि की दो पंक्तियां ही सुना देता है। इसका बाबा ने किया था, बाप को रोना पड़ा और पोते को कचहरी में खड़ा होना पड़ा। अदालतों की तारीख पर तारीख की परंपरा से उबकर कवि कैलाश गौतम ने हर का, हर कवि सम्मेलन में गला फाड़ फाड़ कर कहा था, चाहे जाके जंगल में धूनी रमाना, चाहे जैसे तैसे गृहस्थी चलाना, मगर मेरे बेटे कचहरी न जाना, मगर मेरे बेटे कचहरी न जाना।
त्योहारी सीजन के चलते खाद्य पदार्थों में मिलावट का धंधा जोरों पर, इस पर रंदा की क्या व्यंग्यात्मक टिप्पणी है?
रंदा मिलावटखोरों को इसलिए सैल्यूट मार रहा है कि वो खाद्य पदार्थों में मिलावट कर उपभोक्ताओं के साथ इतना बड़ा उपकार कर रहे हैं। अगर दूधिए दूध में पानी है या पानी में दूध है न करें तो कोई माई का लाल विशुद्ध और गाढ़ा दूध हजम कर सकता है क्या? कभी कभी दूधिए तालाब का पानी मिलाकर दूध की विटामिन्स का इजाफा करते हैं, ये क्या कम उपकार है? मिलावटखोर बेचारे इतना जानते हैं कि हम मिलावट कर सिर्फ मुनाफा खा रहे हैं, पर वो नहीं जानते कि हम समाज का कितना भला कर रहे हैं। उनके सम्मान में रंदा कुछ काव्य पंक्तियां कहने का दुस्साहस कर रहा है। धन्य है वो लोग, धन्य है वो लोग जो चाय में गोबर मिलाते हैं, हर घूंट में गौ माता के दर्शन कराते हैं। वो समझते हैं कि हम मुनाफा खा रहे हैं, मगर ये नहीं जानते हम एक माँ को बेटे से मिला रहे हैं। इसी प्रकार उनके सम्मान में रंदा ये भी कहना चाहेगा कि जब से लोगों ने लोगों पर एहसान कर दिखाया, घोड़े की लीद और धनिया को फिफ्टी फिफ्टी मिलाया, जिसने भी डाल उस मसाले को सब्जी में खाया, तब से अपने शरीर में हॉर्स पावर को बढ़ते हुए पाया।
एक कथावाचक ने कहा कि कथा सुनने से कटते हैं पाप, इस पर रंदा की क्या टिप्पणी है?
रंदा का मानना है कथा सुनने वालों के साथ साथ सुनाने वालों के भी पाप अवश्य कटते होंगे। कथा सुनाने वाले जैसे बाबा आसाराम बापू, बाबा रामपाल और गुरमीत राम रहीम के पाप जेल में कट रहे हैं। रंदा अच्छे विद्वान कथाचारी कथावाचकों का तहे दिल से सम्मान करता है और उनके द्वारा कही जा रही धार्मिक सामाजिक कथाओं को अपने कान साफ करवाकर बड़े ही मनोयोग से सुनता है, क्योंकि तुलसी बाबा ने अपनी चौपाई में कहा है कि राम कथा सुंदर करतारी, संशय विहग उड़ावन हारी।
महंगाई को लेकर हरिओम मिश्रा ने सराय नदी में फेंका गैस सिलेंडर, इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
हरिओम भाई, आपको क्या महंगाई सिलेंडर पर ही दिखाई दी? हर चीज महंगी है तो आपको घर की हर चीज सराय नदी के हवाले कर देना चाहिए। आप भी चर्चा के लिए दिनों दिन फेंकू बनते जा रहे हैं। आपने sitapur में आए एक पार्टी के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष पर चरण पादुका चर्चा के लिए फेंकी थी, लेकिन आपको चर्चा रूपी जनमानस में भाव तो नहीं मिला, लेकिन हवालात तक जरूर पहुंच गए थे। अगर आपको कुछ फेंकना ही है तो पी एम महोदय जैसा कुछ फेंकिए कि उन्होंने आज तक जो भी फेंका है उनको अभी तक दुनिया भर के लोग खोज नहीं पाए हैं। महंगाई से निजात पाने के लिए रंदा की आपसे नेक सलाह है कि अगर कपड़े के दाम बढ़ते हैं तो आग आप नागा स्वामियों का अनुसरण करें। खाने की वस्तुएं महंगी है तो आप ऊसर सारा जीव की तरह प्रैक्टिस करें और सिर्फ नल का ठंडा पानी पीकर सो जाएं, क्योंकि जल ही जीवन है, जो मिल सकता आजीवन है। फिर आपका महंगाई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। सिर्फ चर्चा के लिए फेंकम फेंक कर रहे हैं तो रंदा हस्तक्षेप भी नहीं करेगा।
तो दर्शकों, आपने अभी देखा कि किस तरीके से वरिष्ठ पत्रकार श्री ज्ञान प्रकाश सिंह प्रतीक जी ने समसामयिक घटनाओं पर आधारित किस तरीके से टिप्पणियां साझा की हैं। अगले अंक में रविवार को हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें विराम दीजिए। नमस्कार।